मैं जब अपनी पिछली वीडियोज देख रही थी जब मैंने चानल की शुरुआत की थी और उस टैम से लेके अपके समय में बहुत ज़्यादा परिवर्तर नहीं आया है लेकिन हाँ कुछ चेंजेज जो की ज़रूर आये हैं वो है आप सब का प्यार और मेरी यूटूब फै करता है कि आप सबको इतनी अच्छी वीडियोज प्रोवाइड करू जो कि आपके लिए भरपूर नौडेजबल हो मैंने कहां सेटिंग बनाई है कौन से कैमराज इस्तमाल कर रही हूं या स्मार्टफोन से वीडियोज बना रही हूं उनसे आपको कोई मतलब नहीं रहता है बलकि जिस तरह से आपने मुझे स्टार्टिंग से पसंद किया उसी तरह का प्यार आप मुझे आज भी देते हैं बस इसके लिए मैं दिल से थैंक्यू बोलती हूं कि वो दिन और आज का दिन बहुत सारी अंतर आ गये हैं लेकिन आपका प्यार है जो कि कॉंस्टेंट और उसके बाद उनका पीरेड आ जाता है और बहुत सरह ऐसे भी लोग होते हैं जो यह मानते हैं कि इस तरह के अगर डिश्चार जाते हैं उसके बाद जब हमने चेक किया तो फिर प्रिग्नेंसी के शिंटम से कंपेर कर सकते हैं क्या यह प्रिग्नेंसी का एक बहुत इंप स्वाइबल पर बहुत-बहुत स्वागत है जब भी अगर आपकी प्रिगनसी रुखने वाली होती है उस टेम पे आपके हॉर्मोन काफी तेजी से दोड़ते हैं और उस टेम पे जब भी अगर आपका मेंस्ट्रेशन आता है यानि कि जब आपकी ब्लेडिंग आने वाली भी ह होती है उस टेम पे भी आपके हॉर्मोन तेजी से भागते हैं जो एस्टोजिन की मात्रा होती है वो बताती है कि अब आविलूशन का समय होने वाला है और अंडे की रिलीज करने की बारी है लेकिन वो अंडा अगर वो परिपक्त हो जाता है और उसका फर्टिलाइजेशन ह हो जाता है मेल किसल के साथ उसके बाद आपकी प्रेग्नेंसी रुखने के आगे के चरन शुरू होते हैं क्योंकि उस टेम पे आपके प्रोजिस्ट्रॉन की मात्रा काफी तेजी से बढ़ती है अगर प्रोजिस्ट्रॉन अच्छा मिलेगा आपके यूट्रेस का एक फेबर B液र स्ट्रॉन प्रेग्नेंसी का पता है वह इसल्य ह्यूश्य से बहता है और का प्रेग्नेंसी आपके अगए यूट प्रेग्नेंसी से बादर है तो उसका यही बहुत बड़ा कारण होता है कि जब अगर आपका पीरेड आने वाला होता है उस टेम पे भी हलके फुलके डिश्चार्जेज इसलिए आते हैं क्योंकि उस टेम पे हॉर्मोन आपकी तेजी से बढ़ रहे होती है लेकिन अगर यह प्रिगनसी होती है तो डिश् होने के बाद भी कंटीनू रहती है और जब अगर आपकी पीरेड में सो जाती है और आपको एक अंदाजे लगने शुरू होते हैं क्योंकि बाग की सिम्टम्स भी आपको अको अकॉम्पनेड होती है जैसे कि सर में दर्ध होना चक्कर जैसे महसूस होना ब्रेथलेसनेस होन कुछ खाने की अरूची होना रासे कि कोई फूड आइटम आपको बहुत जादा पसंद है कोई फूड आइटम बिल्कुल अच्छा ही नहीं लग रहा है कभी किसी चीज की बहुत जादा क्रेविंग होना चलो आइस्क्रीम खा लेते हैं चलो मुझे बहुत जादा पीजा खाने का मन कर रहा है कुछ भी एक पर्टिकुलर चीज जिसके बारे में आपको बहुत जादा क्रेव हो रही है तो उसी तरह की क्रेविंग अगर आपको फील हो रही है और अगर आपका पीरेड भी मिस हो गया है तो यकीन मानिए दोस्तों आपकी प्रिगनेंसी के लक्षन है लेकिन जो डिस्चार्जेस की मैंने बात कही वो नॉर्मल पीरेड के जैसा वो डिस्चार्ज नहीं होता है क्योंकि अव्विस ही बात है कि हॉर्मोन में बदलाव होंगे तो आपके प्राइवेट पार्ट के भी एरियास में इस तरह की डिस्चार्जेस आना शुरू होत हैं और इन डिस्चार्जेस का यही अर्थ होता है कि प्रेग्नेंसी रुग गई है इसको 110 परसेंट आप प्रेग्नेंसी के लक्षन मान सकते हैं अब देखे होता क्या है कि जब अगर आपका नन्हा सा भ्रोंड जब आपके घर में चिपकता है तो माप्रक्रिती का ऐसा खे मन किया तो ज़ाडू मार लिया या फिर पोछा मार लिया और जब बहुत ही ज़्यादा आलस लग गई तो चलो एक बाल्टी पानी कोडल के फेक देते हैं उसी तरह से माप्रक्रिती भी आपकी निचले अंगो की सफाई कर रही होती हैं अगर हलकी फुलकी भी बैक्टिरिय में कहीं पर भी कोई इंफेक्शन ना हो और आपके इंटर्नल ओस बंध हो जाते हैं इंटर्नल ओस तभी खुलता है जब आपके डिलीवरी का समय नजदीक आता है और उस नन्हे से बच्चे को जो एक भुरून के जैसा आपकी यूटरस में चिपका था वो जब एक बड़ सेंटीमेटर की हो जाती है तभी आपकी नॉर्मल डिलीवरी होती है लेकिन उसके पहले ये इंटर्नल ओस भी बंध होता है और उस कैनाल में किसी तरह का कोई इंफेक्शन ना बचे तो मा प्रकृती खुद से सफाई करती है और कुछ डिश्चार्जेज आपको दिखाए बढ़ेंगा और ये सारे डिश्चार्जेज भी आपको जादा लग सकते हैं तो ये बिल्कुल नॉर्मल है एकदम सटिक है और अगर आपको प्रेगनसी से रिलेटेड बहुत सारे इशोज जो जानने है वो आप मेरे दूसरे चैनल ट्विन्स मैं वर्ल्ड केर पे ज़रू हो सके और कभी भी अगर आपको मेरी हेल्प लगे तो एक मेल मुझे जरूर करीगा मेल के अगर रिप्लाइ में नहीं दे पाऊं तो उससे रिलेटेड मैं वीडियो बना दोगी इसी उमीद के साथ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी प्लीज आप लाइक जरूर करके ज ट視 जलेगे प्लीज अपको बटने जरूर करीप लाइक जरूर किंगे हैरू